Hey guys, what's up, welcome back to my YouTube channel. I am Ankit. So hair removal के ऊपर मैंने बहुत सारे वीडियो बनाए हुए हैं, बहुत सारे प्रोडक्ट्स भी टेस्ट करे हैं, बट आज का जो वीडियो है वो थोड़ा सा अनयूजुअल होने वाला है क्योंकि आज हम ट्रिमिंग, शेविंग इन सब चीज़ों की बात नहीं करेंगे। दो ऐसे हेयर रिमूवल मेथड्स जिन्होंने मार्केट में इस समय धमाका मचा रखा है, जब से इनका इन्वेंशन हुआ है हर बंदा इनको यूज कर रहा है। शेविंग एंड ट्रिमिंग से भी ज्यादा ये दोनों मेथड्स पॉपुलर हैं, which is hair removal cream and hair removal spray. मैं भी इन दोनों मेथड को यूज करता हूं, बट मुझे एक्चुअली एक टेस्ट करना था कि कौन सा इन दोनों में से बेटर है। तो if you are interested in this topic, make sure you watch this video till the end, like कर दीजिए इस वीडियो को, subscribe to my channel and let's get start. तो मैंने एक्चुअली अमेजॉन से दो बहुत ही हाईली रेटेड प्रोडक्ट्स ऑर्डर करे हैं। First one is Veet hair removal cream, second one is Urban Gabru की hair removal spray. ये दोनों ही बहुत ज्यादा वायरल हैं इंस्टाग्राम पे, अमेजॉन में, हर जगह। तो मुझे लगा कि इन दोनों को ही ऑर्डर कर देना चाहिए। मैंने एक्चुअली वीट हेयर रिमूवल को पहले टेस्ट किया हुआ है अपने एक वीडियो में and that time it work ठीक ठाक, बट मुझे ऐसा लगा कि इतना ज़्यादा ये पॉपुलर है और इसको लोग इतना ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं तो शायद मैंने इसको सही तरह से यूज़ नहीं किया या फिर मैंने इसको अंडर रेट कर दिया है। तो मैंने सोचा कि इसको मैं फिर से एक बार टेस्ट करता हूँ। और आज हमारे पास है नया hair removal spray which is from the brand Urban Gabru, क्योंकि ये पिछले कुछ टाइम में बहुत ज़्यादा ही वायरल हो गया है, बहुत ज़्यादा ही बूम पे है, हर बंदा इसके बारे में बात कर रहा है यार, तो इसको टेस्ट करना तो बनता है। तो मैं क्या करने वाला हूँ, इन दोनों प्रोडक्ट्स को अपनी चेस्ट पे अप्लाई करूँगा। मेरी चेस्ट जो है वो बहुत ज़्यादा थिक है क्योंकि मैं ट्रिमिंग करता हूँ वहाँ पे, एंड इससे बेटर जगह कोई नहीं हो सकती है मेरी पूरे बॉडी पार्ट में जहाँ पे हम इन दोनों प्रोडक्ट्स की रियलिटी को टेस्ट कर सकते हैं। सो वीट हेयर रिमूवल में चेस्ट एंड बॉडी पे आप इसको यूज कर सकते हैं और आपकी स्किन को हाइड्रेट करता है, ऐसा ये क्लेम करता है। इसके अलावा इसमें लिखा हुआ है कि आपको सिर्फ पांच मिनट तक अपनी स्किन पे अप्लाई करना है, बट इसकी जो क्रीम है उसमें लिखा है पांच से दस मिनट तक, जो कि अपने आप में कॉन्ट्राडिक्टरी है। Second we have Urban Gabru का हेयर रिमूवल स्प्रे, जिसके अंदर बहुत सारी चीजें भी हैं, aloe vera gel, lemon extract, de tanning formula भी है, यानी कि अगर आपकी स्किन पे बहुत ज्यादा टैनिंग हो गई है उसको भी वो ठीक करता है। इसको अप्लाई करना है आपको छह से आठ मिनट तक। इसमें लिखा हुआ है स्प्रे करना है आपको 10 टू 15 सेंटीमीटर्स की डिस्टेंस से, और उसके बाद आपको 6 टू 8 मिनट तक वेट करना है। आप पैच टेस्ट भी कर सकते हैं एंड 10 मिनट से ज्यादा आपको अपनी स्किन पे नहीं रखना है। उसके बाद आप रिमूव करिए स्पैचुला की हेल्प से and rinse it with water. दोनों प्रोडक्ट्स के साथ हमें स्पैचुला मिलता है। सो चलिए टेस्ट करते हैं।
So guys, this is my current chest situation. बाल बहुत ज़्यादा हार्ड हैं, बहुत बड़े भी हैं। तो मैं अपनी चेस्ट के लेफ्ट साइड पे लगाऊंगा वीट की हेयर रिमूवल क्रीम और राइट साइड पे लगाने वाला हूं मैं अर्बन गबरू की hair removal spray. So let's divide my chest into two parts. तो मैं यहाँ पे एक मार्क बना रहा हूँ जिससे कि हमें क्लियरली पता चल जाए कि हेयर रिमूवल क्रीम ज़्यादा बेटर है या हेयर रिमूवल स्प्रे। तो लेफ्ट साइड में मैं अप्लाई कर रहा हूँ वीट की हेयर रिमूवल क्रीम। इसको मैंने यहाँ पे थोड़ा सा चेस्ट पे ऐसे स्प्रेड कर लिया है। पूरी तरह से चेस्ट पे अप्लाई करने के लिए मैं अपनी फिंगर्स का यूज़ करूँगा। तो जब मैं फिंगर से इसको अप्लाई कर रहा था तो मुझे थोड़ा सा वियर्ड लग रहा था, थोड़ा सा चिपचिपा, जैसे मैं कोई टूथपेस्ट अप्लाई कर रहा हूँ अपनी बॉडी पे।
तो लेफ्ट चेस्ट पे वीट की hair removal cream लग गई है। अब बारी है उंगलियों से इस क्रीम को हटाने की, जो कि बहुत ज़्यादा स्टिकी थी, स्मेल बहुत गंदी थी। अब राइट साइड पे हम अप्लाई करते हैं अर्बन गबरू की hair removal cream स्प्रे, जो कि एकदम आराम से और बहुत ही स्मूथली निकल गई है। यू गाइस कैन सी. मुझे एक्चुअली इसको अप्लाई करने में बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा था एंड जो इसमें स्मेल थी वो भी बहुत ही ज़्यादा सूदिंग थी। तो मेरी चेस्ट पूरी तरह से कवर हो चुकी है, left side hair removal cream, right side hair removal spray. अब मुझे एट मिनट्स तक वेट करना है। दो मिनट बाद मेरी लेफ्ट चेस्ट पे थोड़ी सी जलन होने लग गई थी, जहाँ पे मैंने वीट की hair removal cream लगाई थी, बहुत ज़्यादा इचिंग हो रही थी और राइट चेस्ट पे ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा था। आठ मिनट बाद अब बारी है इस क्रीम और स्प्रे को हटाने की। सबसे पहले मैं वीट की hair removal cream हटा रहा हूँ। बहुत ही आराम से बटर की तरह पूरी क्रीम निकल रही थी और मुझे ऐसा लग रहा था कि बाल भी सारे निकल रहे हैं। और क्रीम हटाते समय मुझे बहुत ज़्यादा इचिंग और जलन भी महसूस हो रही थी। तो वीट की hair removal cream मैंने क्लीन कर ली है। अब बारी है अर्बन गबरू की hair removal cream स्प्रे को हटाने की। तो मैं यहाँ पे स्पैचुला की हेल्प से राइट साइड की जो चेस्ट है उसको क्लीन कर रहा हूँ। बहुत ही आराम से बाल निकल रहे हैं, कुछ भी जलन इचिंग ऐसा कुछ भी नहीं फील हो रहा था। तो स्पैचुला से क्लीन करने के बाद मेरी चेस्ट कुछ इस तरह से दिख रही है। लेफ्ट साइड पे जहाँ पे मैंने hair removal cream लगाई थी वहाँ पे निपल्स के एरिया के पास थोड़े से बाल रह गए हैं क्योंकि वो एरिया पे बाल बहुत ज़्यादा थिक थे। लेकिन राइट साइड पे जहाँ पे मैंने अर्बन गबरू की hair removal cream स्प्रे लगाई थी वहाँ पे बाल पूरी तरह से साफ हो गए हैं। जस्ट टू कंफर्म मैंने अपनी चेस्ट को पानी से भी क्लीन करा and you guys can see कि बाल थोड़े बहुत रह गए हैं चेस्ट पे जहाँ पे मैंने क्रीम लगाई थी एंड रेडनेस कितनी ज़्यादा है मेरी चेस्ट पे। वहीं राइट साइड पे चेस्ट एकदम परफेक्ट है एंड सारे बाल भी हट गए।
तो गाइस हमने देखा कि दोनों को हम मैंने अपनी चेस्ट पे लगाया। लेफ्ट साइड पे मैंने वीट की hair removal cream लगाई थी और राइट साइड पे मैंने अर्बन गबरू का हेयर स्प्रे लगाया था। मुझे अभी तक जलन हो रही है, खुजली हो रही है एंड मेरी पूरी चेस्ट लेफ्ट साइड की रेड है। I was super disappointed with this cream. काफ़ी सारे बाल रह भी गए हैं और अगर आप पास से देखेंगे तो इसने बालों को पूरी तरह से नहीं हटाया, अंदर से ऊपर ऊपर से ही क्लीन किया है। यहाँ पर अर्बन गबरू की hair removal spray ने बहुत अच्छे से वर्क किया है, बिल्कुल भी रेडनेस नहीं है, सारे बाल अच्छे से हट गए हैं एंड कहीं पर भी बाल नहीं छूटे हैं। इसके साथ साथ बात करें तो बहुत ही चिपचिपी सी है, इसको लगाने के बाद आपको नहाना ही पड़ेगा। अर्बन गबरू के साथ बिल्कुल उल्टा है, बिल्कुल भी चिपचिपी नहीं है and you can just wipe it out and just go with it. सबसे गंदी जो चीज़ लगी मुझे इसमें कि इसमें बहुत गंदी स्मेल आती है अप्लाई करते ही, और अर्बन गबरू का जब ये hair removal spray लगाते हैं तो बिल्कुल भी गंदी स्मेल नहीं आती, इनफैक्ट बहुत ही सूदिंग सी और प्लीजेंट सी स्मेल आती है। देन डेफिनेटली अर्बन गबरू पास हुआ है बहुत ही फुल मार्क्स से। मैं यहाँ पे इसको देता हूँ दस में से नौ मार्क्स। एक मार्क मैं इस वजह से काट रहा हूँ क्योंकि जो इसका झाग है वो कई कई बार नीचे गिर जाता है। और मैं इसको दूंगा दस में से छः मार्क्स गंदी स्मेल, चिपचिपे होने की वजह से और पूरी तरह से बाल ना साफ करने के लिए। तो डेफिनेटली ये एक क्लियर विनर है। Hair removal cream और hair removal spray के कंपैरिजन में hair removal spray जीता है। आई विल डेफिनेटली रिकमेंड कि आप hair removal spray में जाइए, वो भी अर्बन गबरू के। मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप चेकआउट कर सकते हैं। तो yeah that's it for today's video. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, subscribe to my channel, press the bell notification and I will see you in my next video. Till then bye.